उत्तर प्रदेश में परिवर्तन की लहल लाने को प्रदेश में निकाली जा रही भारतिय जनता पाल्टी की परिवर्तन रैली ने सहरनपुर से सुरू होकर बिजनोर में छटे जिले के रूप में प्रिविश किया इस मोके पर जनपत बिजनोर की राजनेतिक राजधानी कहे जाने वाले धामपूर में भी परिवर्तन यातरा का प्रिविश हुआ धामपूर में परिवर्तन यातरा को लेकर नगर के रामलिला बाग में विसाल जनसभा का आईजन किया गया जनसबा से पूर्वी धामपूर में भाजपा के दिगज नेताओं का जमावाडा सुरू हो गया भाजपा के परदेश अध्यक्स केशप प्रसाद मोर्या के धामपूर पहुंचने से पूर्वी केंद्रिया मंतरी संजी बालियान सहीत कई सांसद धामपूर पहुंच गए इस दोरान केंद्रिया मंतरी संजी बालियान ने प्रैसवारता कर परिवर्तन यातरा के उद्देश से बताए साथ ही उन्होंने नोट बंदी के फैंसले पर बोलते हुए कहा कि नोट बंदी के फैंसले से भेष्टाचारियों की नीद उड़ी हुई है। कि उन्होंने कहा कि इस फैसले से आम जंता को कुछ दिर की परिशानी जरूर होगी लेकिन जंता सरकार के इस फैसले के साथ खड़ी है और फैसले का समर्थन कर रही है परिशानी जरूर है पासमें गाव में कल तो बिल्कि विजनोर जनपत मैं ऐसा हुआ कि मैं इलाही रात के नो बजे टेंटर प्रोली में छे किलोमेटर दूरे गाउंस आई थी तो इससे एक बात का तो अंदाजा लगता है कि लोगों में बहुत उत्सा है प्रिवर्तन के लि लोगों में एक उत्साह है उमंग है और मुझे पूरी उम्मीद है कि जैसे प्रिवर्तन यात्रा का 24 दिसंबर का समापन परदान नुत्री लखनों में करेंगे प्रिवर्तन यात्रा विजय यात्रा में प्रिवर्तित हो चुकी मैं देखे बदलाव चाती है जनता और जनता को अच्छी तरह पता है कि विवस्ता प्रिवर्तन सप्या को बसपा से बदलने में नहीं होगा व्योग को रोजगार ये बात की सोच शरब भारतियनता पार्टी ये विकास की सोच जैसा उत्तर प्रदेश में चुनाप का समय है और नोट बंदी के मामले से एक बार फिर बिपक्ष को मुद्धा मिल गया है तो ऐसे में क्या चुनापी बढ़ने वाली है पार्टी की? नहीं बिलकुल नहीं जिस दिन से प्रदानमुती ने 50 दिन का जिनता से समय मागा और जिस उत्सागे साथ जिनता ने कहा कि हम समय देने के लिए त्यार है बस आप देश को बदल दीजिए भरस्टाचार को बाहर कर दीजिए काड़ा दन को बाहर निकालिए लोग में गाव मे दिल खोल कर स्वागत किया भारतिय जनता पाल्टी के प्रदेश अध्यक्ष के सब प्रसाद मोरे रामलीरा बागिस्ति जनसबा में पहुंचे जहां उनका कार्यकरताओं जन प्रतिनिजियों और नगर की विभिन समाजिक संस्थाओं ने स्वागत किया इस मोगे पर संसद राजा भारतिन सिंग्, नगीना संसद डाक्टर इस्वन सिंग, बाक्वत संसद डाक्टर सत्पर सिंग, नूरपुर विधायक लोकेंद चोहान, मल्सी जैपाल सिंग व्यस्त, पूर विधायक असोक कुमार राना, डाक्टर इंदर देश्विंग, दुशन चोहान, क आज लिए बढ़ता की तर्शेस के हाला बहुत खराब है कानोन वेवस्ता पूरी तरी सिध्वस्त हो चुकी भष्टाचार चरम सीमा पर एक परिवार जिस प्रकार से परिवारी जंग में ब्यस्थ होकर के उत्तर प्रदेश को भगवान के भरोसे छोड़ देने का काम किया एसी सरकार को उखाण फविकने का या एकदम निड़ायक समय है और मैं आग सबसे परिवर्तन यात्रा के आगमन के अउसर पर आज विजनाओ और जंपल के धामपुर में यही आवाहन करने के लिए आया हूँ मानी नरेन मोधी जी के नेत्रत में 2014 में जब केंड़ की सरकार बनी तो उसमें उत्तर प्रदेश के 73 सांसत जिसके कारण से केंड़ में पोड़ वहुमत की सरकार बनी और आज 5 सांसत आपके सामने खड़े हैं मैं भी एक लोग सबाचेत का प्रत्मिदित करता हूँ मैं आपसे सवाल करना चाहे तो मानी मोधी जी ने जो फैसरा सुनाया है कि हमें एक हजार और पांसो की नोटों को बंच करने जा रहे आप मेंसे बड़ी संक्या मैं ऐसे लोग होंगे जिनको तकलीफ हुई होगी लेकिन मोधी जी के इस फैसरे से आप खुसें कि नाराजे मोधी जी के फैसरे से आप खुसें तो दोरों हाथ उठा करके भारत पाता की और मैं आप सब को अवहन करना चाहता हूँ अगर मोधी जी के सपनों का भारत, मोधी जी के सपनों का उत्रप्रेज बनाना चाहते हैं, तो 2017 में भारती जर्ता पार्टी से कोई गुंडा और अपराधी तुनाओं के मैदार में नहीं आएगा, या मैं आपको विश्वाद दिलाते हुए, या पिल करना चाहता हूँ, 2017 में या संकप ले करके जाएए, जो लोग नहीं आयों तक संदेश पहुचाएए, 2017 में कोई गुंडा, कोई अपराधी, कोई भास्ताचारी पिधान सबा का मूरा देखने पावे, या त्रय करके जाएए, जिस नड़े से देश का ही तो रहा होगा, जिस नड़े से गरीब का ही थोरा होगा, उस नड़े से भास्तान अब पीछे हटी, तभी पीछे हटने वाले हैं।